Hello everyone, welcome to Ken Studies. आज हम डिस्कस करेंगे 65th BPSC के एग्ज़ाम में आए हुए इतिहास के प्रश्नों को। ये आने वाले एग्ज़ाम के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि क्वेश्चंस कई बार रिपीट होते रहते हैं। बढ़ते हैं आज के क्वेश्चंस की ओर। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, who wrote the book Desher Katha? आपसे पूछा गया है कि देशेर कथा पुस्तक किसने लिखी है। आपके ऑप्शंस हैं सखाराम गणेश देवस्कर, राजेंद्र प्रसाद, निवारण चंद्र, मुरली मोहन प्रसाद, उपर्युक्त में से कोई नहीं है, इनमें से एक से अधिक। और आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए, सखाराम गणेश देवस्कर ने इस पुस्तक को लिखा है। और राजेंद्र प्रसाद की बात करें तो राजेंद्र प्रसाद ने जो लिखी है पुस्तक उसका नाम है इंडिया डिवाइडेड। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who formed the Bihar Socialist Party in 1931? आपसे पूछा गया है कि बिहार समाजवादी पार्टी का गठन किसने किया है। आपके ऑप्शंस हैं फूलन प्रसाद वर्मा, स्वामी योगानंद, नरहरि पारिख, दादा भाई नौरोजी, उपर्युक्त में से कोई नहीं या इनमें से एक से अधिक। और इसमें आपके, आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए, फूलन प्रसाद वर्मा। जुलाई 1931 में बिहार में समाजवादी पार्टी की स्थापना जयप्रकाश नारायण और फूलन प्रसाद वर्मा कुछ अन्य लोगों के साथ मिलकर स्थापना करते हैं। और इस पार्टी की स्थापना का मुख्य उद्देश्य यह होता है कि देश की आर्थिक विकास की प्रक्रिया राज्य द्वारा नियंत्रित हो तथा राजाओं और जमींदारों का उन्मूलन बिना मुआवजे के किया जाए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who was the founder of Indian National Congress? आपसे पूछा गया है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन हैं। आपके ऑप्शंस हैं William Adam, A O Hume, Rash Behari Bose, Bihari sorry Motilal Nehru, उपर्युक्त में से कोई नहीं या इनमें से एक से अधिक। और इसमें आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, कांग्रेस के संस्थापक ए ओ ह्यूम रहे हैं। कांग्रेस की स्थापना बम्बई में 28 दिसंबर 1885 को एलन ऑक्टोवियन ह्यूम द्वारा की गई, जिसके अध्यक्ष थे व्योमेश चंद्र बनर्जी। कांग्रेस के प्रथम सेशन की अध्यक्षता करते हैं व्योमेश चंद्र बनर्जी, जिसमें 72 प्रतिनिधि भाग लेते हैं। और 1885 में ह्यूम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के महामंत्री नियुक्त होते हैं और इस पद पर वो बने रहते हैं 1906 तक। 1912 में इनकी मृत्यु हो जाती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
Who said Swaraj is my birth right and I shall have it? आपसे पूछा गया है कि किसने कहा है स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा। आपके ऑप्शन हैं विपिन चंद्रपाल, अरविंद घोष, बाल गंगाधर तिलक, सुभाष चंद्र बोस, उपर्युक्त में से कोई नहीं है, इनमें से एक से अधिक। और इसमें आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी, बाल गंगाधर तिलक। मई 1917 में बाल गंगाधर तिलक ने नासिक में होम रूल लीग की पहली वर्षगांठ के दौरान अपने पत्र मराठा व केसरी के माध्यम से अपने होम रूल की अवधारणा को स्पष्ट किया था। और तिलक जी ने पूरे देश का दौरा करके स्वराज के लिए जनमत तैयार करने का प्रयास किया था और इसी दौरान उन्होंने ने ये नारा दिया था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Rabindranath Tagore gave up his knighthood because of. आपसे पूछा गया है कि रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि किस कारण त्यागी थी। आपके ऑप्शंस हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन का क्रूर दमन, भगत सिंह को फांसी दिया जाना, जलियांवाला बाग हत्याकांड, चौरा चौरी की घटना, उपर्युक्त में से कोई नहीं है, इनमें से एक से अधिक। और इसमें आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी, जलियांवाला बाग का हत्याकांड। ये घटना जो थी इसके बाद ही रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि त्यागी थी। 13 अप्रैल 1919 को जब भीड़ इकट्ठा हुई थी अपने लोकप्रिय नेता सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल मलिक की गिरफ्तारी का विरोध करने के लिए, उसी समय इस भीड़ पर जनरल डायर ने गोली चलाने का आदेश दिया था, जिसमें हजारों लोग मारे गए थे और बहुत सारे लोग घायल हुए थे। इस भीषण नरसंहार से ये जो कवि थे रविन्द्रनाथ टैगोर, ये उससे क्षुब्ध होकर ब्रिटिश सरकार द्वारा दी गई नाइटहुड की उपाधि वापस कर देते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who established the Servants of India Society? आपसे पूछा गया है कि भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की थी। आपके ऑप्शंस हैं लाला लाजपत राय, विपिन चंद्रपाल, गोपाल कृष्ण गोखले, भगत सिंह, उपर्युक्त में से कोई नहीं है, इनमें से एक से अधिक। और आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी, गोपाल कृष्ण गोखले। भारत सेवक समाज की स्थापना, जिसको इंग्लिश में हम कहते हैं सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी, इसकी स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले 12 जून 1905 को पुणे में करते हैं। और इसका उद्देश्य होता है नौजवानों को सार्वजनिक जीवन के लिए प्रशिक्षित करना।
गांधी जी के साथ साथ एक इंपॉर्टेंट फैक्ट ये आप ध्यान रखेंगे कि गांधी जी के जो राजनीतिक गुरु थे वो थे गोपाल कृष्ण गोखले, और गोखले जी अपना गुरु मानते थे रानाडे को। तो गोपाल कृष्ण गोखले को अपना राजनीतिक गुरु गांधी जी भी मानते थे और मोहम्मद अली जिन्ना भी इनको अपना राजनीतिक गुरु मानते थे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which revolutionaries were hanged in the Kakori train robbery case? आपसे पूछा गया है कि काकोरी ट्रेन जो रॉबरी केस हुआ था उसमें किसको फांसी की सजा दी गई थी। आपके ऑप्शंस हैं राम प्रसाद बिस्मिल और अशफाकुल्ला, वीर सावरकर और वासुदेव चापेकर, प्रफुल्ल चाकी और खुदीराम बोस, सूर्य सेन और उधम सिंह। उपर्युक्त में से कोई नहीं है, इनमें से एक से अधिक। और इसमें आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए, राम प्रसाद बिस्मिल और अशफाक उल्ला। काकोरी जो कांड है ये 9 अगस्त 1925 को इस एसोसिएशन के सदस्यों ने सहारनपुर लखनऊ लाइन पर एट डाउन जो ट्रेन थी उसको काकोरी नामक गांव में रोककर खजाने को लूट लिया था और सरकार इसी घटना से क्रोधित होकर बहुत भारी संख्या में जो क्रांतिकारी लोग थे उन्हें गिरफ्तार किया था और उसके बाद उन पर मुकदमा भी चलाया गया था, जिसमें फांसी चार लोगों को दी गई थी। राम प्रसाद बिस्मिल को गोरखपुर में, अशफाकुल्ला खां को फैजाबाद में, ठाकुर रोशन सिंह को इलाहाबाद में और राजेंद्र लाहिड़ी को गोंडा में फांसी दी गई थी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who wrote the book India for Indians? आपसे पूछा गया है इंडिया फॉर इंडियंस किताब किसने लिखी है। आपके ऑप्शन हैं C R Das, M G Ranade, B D Savarkar या एस एन बैनर्जी। उपर्युक्त में से कोई नहीं है, इनमें से एक से अधिक। और आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option A, C R Das ने लिखी थी ये बुक इंडिया फॉर इंडियंस। इसके साथ ही उन्होंने सागर संगीत, अंतर्यामी और किशोर किशोरी नामक काव्य ग्रंथ भी लिखे थे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की? आपको बताना है कि सत्य शोधक समाज के संस्थापक कौन हैं। आपके ऑप्शंस हैं दयानंद सरस्वती, ज्योतिबा फूले, गांधी जी, डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर। उपर्युक्त में से कोई नहीं है, इनमें से एक से अधिक। और आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, ज्योतिबा फूले। तो सत्य शोधक समाज की स्थापना 1873 में बम्बई में ज्योतिबा फूले ने ब्राह्मण विरोधी आंदोलन के रूप में शुरू किया था। इसका उद्देश्य था ब्राह्मणों के आडंबर और उनके अवसरवादी धार्मिक ग्रंथों की बुराइयों से निम्न जातियों को बचाना।
इसी से संबंधित उन्होंने 1872 में एक किताब लिखी थी जिसका नाम है गुलामगिरी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who was the first women president of Indian National Congress? आपसे पूछा गया है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? आपके ऑप्शन हैं कस्तूरबा गांधी, श्रीमती एनी बेसेंट, सरोजनी नायडू, भक्ति लक्ष्मी देसाई। उपर्युक्त में से कोई नहीं है इन, या इनमें से एक से अधिक। और आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option B, Annie Besant. Annie Besant 1917 में कलकत्ता में हो रहे कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला होती हैं। मूल रूप से ये आयरलैंड की रहने वाली थी। पर अगर आपसे पूछा जाए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली भारतीय पहली भारतीय महिला कौन थी, तो आपका आंसर हो जाएगा कस्तूरबा गांधी, जिन्होंने 1925 में कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सॉरी, कस्तूरबा गांधी नहीं, वो सरोजनी नायडू होगा। भारतीय प्रथम भारतीय महिला जिन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सेशन की अध्यक्षता की थी वो हो जाएंगी सरोजनी नायडू, और उन्होंने 1925 में कांग्रेस के सेशन की अध्यक्षता की थी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who was the first satyagrahi of the individual Satyagraha movement? आपसे पूछा गया है कि व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन के प्रथम सत्याग्रही कौन है? आपके ऑप्शंस हैं सरोजनी नायडू, सी राजगोपालाचारी, विनोबा भावे, सुभाष चंद्र बोस। उपर्युक्त में से कोई नहीं है, इनमें से एक से अधिक। और आपका इसमें करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी, विनोबा भावे। व्यक्तिगत आंदोलन के प्रथम सत्याग्रही विनोदा विनोबा भावे थे, सेकंड थे जवाहरलाल नेहरू और थर्ड थे ब्रह्मदत्त। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who was the founder of India House in London? आपसे पूछा गया है कि लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना किसने की थी? आपके ऑप्शन हैं श्यामजी कृष्ण वर्मा, रास बिहारी बोस, रामचंद्र, तारकनाथ दास। उपर्युक्त में से कोई नहीं है, इनमें से एक से अधिक। और आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए, श्यामजी कृष्ण वर्मा ने लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना की थी और यह एक अनौपचारिक भारतीय राष्ट्रवादी संस्था थी। इंडिया हाउस 1905 से 10 के दौरान लंदन में स्थित एक राष्ट्रवादी संस्था के रूप में काम किया था और इसकी स्थापना ब्रिटेन के भारतीय छात्रों में राष्ट्रवादी विचारों का प्रचार करने हेतु स्थापित किया गया था।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who led the salt satyagraha in Bhagalpur? आपसे पूछा गया है कि भागलपुर में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने प्रदान किया था? आपके ऑप्शन हैं श्री कृष्ण सिंह, महादेवलाल सराफ, कुमार मिश्रा, सत्यनारायण, उपर्युक्त में से कोई नहीं है या इनमें से एक से अधिक। और आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, भागलपुर से नमक सत्याग्रह को नेतृत्व प्रदान किया था महादेवलाल सराफ ने। इन्होंने 1930 में नमक सत्याग्रह को संचालित किया था और ये गांधी जी के विचारों से अत्यधिक प्रभावित थे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who led the Ambari Satyagraha in 1937 39 in Bihar? आपसे पूछा गया है कि 1939 में बिहार में अंबारी सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? आपके ऑप्शन हैं राहुल सांकृत्यायन, यदुनंदन शर्मा, स्वामी सहजानंद, स्वामी योगानंद, उपर्युक्त में से कोई नहीं है या इनमें से एक से अधिक। और आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ये थे राहुल सांकृत्यायन। राहुल सांकृत्यायन हिंदी के एक प्रमुख साहित्यकार थे जिन्होंने बिहार में अंबारी सत्याग्रह का नेतृत्व किया था और यह सत्याग्रह हुआ था 1939 में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Yusuf Shah Chak, the last Muslim ruler of Kashmir Valley who was exiled to Bihar by the Mughal Emperor Akbar, was buried in. आपसे पूछा गया है कि कश्मीर घाटी के अंतिम मुस्लिम शासक यूसुफ शाह चक, जिन्हें मुगल शासक अकबर द्वारा बिहार में निर्वासित किया गया था, वो कहाँ दफन है? आपके ऑप्शंस हैं पाटलिपुत्र, राजगीर, मुंगेर, नालंदा, उपर्युक्त में से कोई नहीं या इनमें से एक से अधिक। और आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी, ये नालंदा में दफन है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Dutch East India Company established its factory at Patna in which year? आपसे पूछा गया है कि डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी फैक्ट्री पटना में किस वर्ष स्थापित की थी? आपके ऑप्शन हैं 1601, 1632, 1774 या 1651। उपर्युक्त में से कोई नहीं या इनमें से एक से अधिक।
और इसमें आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, 1632 में डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने पटना में अपनी फैक्ट्री स्थापित की थी। डचों की पहली व्यापारिक फैक्ट्री की बात करें तो ये 1605 में मसूलीपट्टनम में खुली थी और दूसरी व्यापारिक फैक्ट्री पुलिकट में स्थापित की गई थी। डचों का भारत में अगर अंतिम रूप से पतन की बात करें तो वो 1759 में हुए वेदरा का युद्ध माना जाता है। अंग्रेजों से मिली हार के बाद ऐसा माना जाता है कि डचों का सफाया हो गया। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who established Swaraj Dal in Bihar? आपसे पूछा गया है कि बिहार में स्वराज दल की स्थापना कौन करता है। आपके ऑप्शन हैं श्री कृष्ण सिंह, रामलाल शाह, बंकिम चंद्र मित्र, सचिंद्र नाथ सान्याल, उपर्युक्त में से कोई नहीं या इनमें से एक से अधिक। और आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए, श्री कृष्ण सिंह। जनवरी 1923 में सी आर दास और मोतीलाल नेहरू जब इलाहाबाद में स्वराज पार्टी का गठन करते हैं, उसके बाद ही जनवरी 1923 में पटना में भी स्वराज दल की स्थापना की जाती है श्री कृष्ण सिंह के द्वारा। और फिर वो स्वराज दल की शाखा का, शाखा को अपना नेतृत्व प्रदान करते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The name by which Ashoka is generally referred to in his inscription is. आपसे पूछा गया है कि अपने शिलालेखों में अशोक सामान्यतः किस नाम से जाना जाता है। आपके ऑप्शन हैं चक्रवर्ती, प्रियदर्शी, धर्मदेव, धर्मकीर्ति, उपर्युक्त में से कोई नहीं या इनमें से एक से अधिक। और आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी। उसको जिन, जिस नाम से सामान्यतः जाना जाता है वो है प्रियदर्शी। अशोक के लघु लेखों में जो उसके लघु शिलालेख थे, उसके जो भाब्रू और बैराट अभिलेख है उसमें उसका नाम प्रियदर्शी ही मिलता है। और उसके भाब्रू अभिलेख में बौद्ध धर्म का जो त्रिरत्न था, जिसमें बुद्ध, धम्म और संघ शामिल होता है, इसका भी वर्णन मिलता है। प्रियदर्शी का अर्थ होता है ईश्वर का प्रिय। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who among the following is known for his work on medicine during the Gupta period? आपसे पूछा गया है कि इनमें से कौन गुप्त काल में औषधि के क्षेत्र में अपने कार्य के लिए जाना जाता है। आपके ऑप्शन हैं सुश्रुत, सौमिल, शूद्रक, सोनक, उपर्युक्त में से कोई नहीं है, इनमें से एक से अधिक।
और आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए सुश्रुत। सुश्रुत जो है वो गुप्त काल में औषधि के क्षेत्र में काफ़ी प्रसिद्ध थे और ये शिष्य थे किसके? धन्वंतरी के। सुश्रुत धन्वंतरी के शिष्य थे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which one of the following script of ancient India was written from right to left? आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से प्राचीन भारत की कौन सी लिपि दाहिने से बाईं ओर लिखी जाती है? आपके ऑप्शन है ब्राह्मी, शारदा, खरोष्टी, नंद नागरी या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं या इनमें से एक से अधिक। और आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी, यह है खरोष्टी लिपि। प्राचीन भारत की बात करें तो उस समय दो लिपियां थी, एक ब्राह्मी लिपि और दूसरी खरोष्टी लिपि। ब्राह्मी लिपि बाईं से दाईं ओर लिखी जाती थी, वहीं खरोष्टी लिपि दाईं से बाईं ओर लिखी जाती थी। जो अशोक है, अशोक का सहबाजगढ़ी और जो मानसेहरा का अभिलेख है वो खरोष्टी लिपि में ही मिलता है। ये आप ध्यान रखेंगे। खरोष्टी लिपि में अशोक के दो अभिलेख मिले हैं, एक तो शहबाजगढ़ी का अभिलेख और दूसरा मानसेहरा का अभिलेख। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which one of the following ports was in the use for the North Indian trade during the Gupta period? आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार के लिए उपयोग किया जाता था? आपके ऑप्शन हैं कल्याण, ताम्रलिप्ति, भड़ौच, कैम्बे, उपर्युक्त में से कोई नहीं है, इनमें से एक से अधिक। और आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, ताम्रलिप्ति। गुप्त काल में पूर्वी तट पर जो बंदरगाह थे उनमें आता है ताम्रलिप्ति, घंटसाला, कादुरा, ये प्रमुख बंदरगाह थे, पर इसमें सबसे ज़्यादा प्रचलित था ताम्रलिप्ति। इसके साथ ही पश्चिमी तटीय बंदरगाह की बात करें तो उसमें भड़ौच, चौल, कल्याण और कैम्बे प्रमुख थे। पश्चिमी भारत में सबसे प्रमुख जो बंदरगाह था वो था भड़ौच का बंदरगाह। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The Mughal painting reached its zenith under. आपसे पूछा गया है मुगल चित्रकला किसके नेतृत्व में अपने शीर्ष बिंदु पर थी? आपके ऑप्शन हैं जहांगीर, हुमायूं, शाहजहां, अकबर, उपर्युक्त में से कोई नहीं या इनमें से एक से अधिक। आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए। जो मुगल चित्रकला है वो अपने शीर्ष पर पहुंची थी जहांगीर के समय में, पर उससे पहले अकबर ने अपने शासनकाल में चित्रकारों के लिए कारखानों की स्थापना की थी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। In medieval India why was Mansabdari system introduced?
आपसे पूछा गया है कि मध्यकालीन भारत में मनसबदारी व्यवस्था क्यों लागू की गई? आपके ऑप्शन हैं राजस्व एकत्रित करने के लिए, सैनिकों की सुगमता से भर्ती के लिए, धार्मिक सद्भाव की स्थापना के लिए, स्वच्छ प्रशासन सुनिश्चित करने के लिए, उपर्युक्त में से कोई नहीं या इनमें से एक से अधिक। और आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, सैनिकों की सुगमता से भर्ती के लिए। यह व्यवस्था शुरू की गई थी अकबर के द्वारा। अकबर के द्वारा मनसबदारी व्यवस्था प्रशासन तंत्र को सुदृढ़ करने के लिए अपनाई गई थी और मनसबदारी व्यवस्था मुगल सैन्य व्यवस्था का मूल आधार मानी जाती है। इससे सेना में सैनिकों की सुगमता से भर्ती की जा सकती थी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who established अष्ट प्रधान? आपसे पूछा गया है कि अष्ट प्रधान का गठन किसने किया था? आपके ऑप्शन हैं चंद्रगुप्त, अशोक, हर्षवर्धन, शिवाजी, उपर्युक्त में से कोई नहीं है, इनमें से एक से अधिक। और आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी, ये किया था शिवाजी ने। शिवाजी को परामर्श देने के लिए आठ मंत्रियों की एक परिषद होती थी, उसी परिषद को कहा जाता था अष्ट प्रधान। और विजयनगर साम्राज्य में अगर वहाँ के आप प्रशासन को देखेंगे तो वहाँ पे अष्ट दिग्गज हुआ करते थे। वो भी आठ मंत्री ही होते थे जो राजा को परामर्श देते थे, पर उन्हें अष्ट दिग्गज कहा जाता था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which Delhi Sultan built maximum number of canals? आपसे पूछा गया है दिल्ली के किस सुल्तान ने सबसे ज़्यादा नहरों का निर्माण कराया है? आपके ऑप्शन हैं फिरोज शाह तुगलक, इल्तुतमिश, बलबन, सिकंदर लोदी, उपर्युक्त में से कोई नहीं या इनमें से एक से अधिक। और आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए, फिरोज शाह तुगलक। अगर आपसे ये पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा नहरों का निर्माण किसने कराया तो आपका आंसर हो जाएगा फिरोज शाह तुगलक। पर अगर आपसे ये पूछा जाए कि सबसे पहले नहरों का निर्माण किसने शुरू कराया तो हो जाएगा गयासुद्दीन तुगलक। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who used Hooghly as a base for piracy in the Bay of Bengal? आपसे पूछा गया है बंगाल की खाड़ी में समुद्री डकैती हेतु हुगली का उपयोग कौन करता था? आपके ऑप्शन हैं डच, फ्रांसीसी, पुर्तगाली, अंग्रेज, उपर्युक्त में से कोई नहीं है, इनमें से एक से अधिक। और आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी, ये काम करते थे पुर्तगाली लोग। पुर्तगाली बंगाल की खाड़ी में समुद्री डकैती हेतु हुगली का उपयोग करते थे। यहाँ पर उन्होंने अकबर की अनुमति से कारखानों को स्थापित किया था, जो पुर्तगालियों का प्रमुख केंद्र माना जाता था।
प्रथम पुर्तगाली या प्रथम यूरोपीय यात्री वास्को डिगामा था, जो भारत आया था और उसका पथ प्रदर्शक था अब्दुल मनीक। और ये कब आया था? 1498 में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Under whose leadership was suppression of thugs achieved? आपसे पूछा गया है ठगों का उन्मूलन किसके नेतृत्व में हुआ है। आपके ऑप्शन हैं Lord Clive, Captain Sleeman, Lord Minto, Alexander Burnes, उपर्युक्त में से कोई नहीं है, इनमें से एक से अधिक। और आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, कैप्टन स्लीमन। तो लॉर्ड विलियम बेल्टिक, बेंटिक ने 1829 में ठगी को समाप्त कर दिया और कर्नल स्लीमन की मदद से ठगों का भी उन्मूलन कर दिया था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The viceroy who followed aggressive policy towards Afghanistan was. आपसे पूछा गया है अफगानिस्तान के प्रति आक्रामक नीति किस वायसराय ने अपनाई थी। आपके ऑप्शन हैं Lord Mayo, Lord Lytton, Lord Dufferin, Lord Canning, उपर्युक्त में से कोई नहीं है, इनमें से एक से अधिक। और आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, लॉर्ड लिटन। 1862 से 1872 तक जो ब्रिटिश सरकार है, जो ब्रिटिश भारत सरकार थी तत्कालीन, उसने अफगानिस्तान के प्रति तटस्थता की नीति का पालन किया था और लॉर्ड लिटन के आते ही उसने अग्रगामी नीति का नीति अपनी अपनाई तथा अमीर शेर अली को अपनी शर्तें मानने के लिए उसने राजी कर लिया। परंतु जब परिस्थितियां बदलने लगी तो लॉर्ड लिटन ने अफगानिस्तान के विरुद्ध 21 नवंबर 1878 को युद्ध की घोषणा कर देता है। तो वो अफगानिस्तान के प्रति अपनी आक्रामक नीति को अपनाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। In 1930 from where Mahatma Gandhi started the civil disobedience movement. आपसे पूछा गया है कि 1930 में महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन कहाँ से शुरू किया था। आपके ऑप्शन हैं वर्धा, डांडी, सेवाग्राम, सा-, साबरमती, उपर्युक्त में से कोई नहीं या इनमें से एक से अधिक। और आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी, साबरमती से स्टार्ट किया था। 12 मार्च 1930 को साबरमती से ये शुरू किया जाता है दांडी मार्च, और 6 अप्रैल को दांडी पहुंचकर गांधी जी नमक कानून को तोड़ते हैं और वहीं से सविनय अवज्ञा स्टार्ट करते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
The Sarabandi campaign of 1922 was led by, आपसे पूछा गया है साराबंदी आंदोलन 1922 किसके नेतृत्व में प्रारंभ हुआ? आपके ऑप्शन हैं सी आर दास, सरदार वल्लभ भाई पटेल, राजेंद्र प्रसाद, लाला लाजपत राय। उपर्युक्त में से कोई नहीं है, इनमें से एक से अधिक। और आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option B, Sardar Vallabh Bhai Patel. Sardar Vallabh Bhai Patel ने 1922 में साराबंदी आंदोलन का नेतृत्व किया और इस आंदोलन के तहत किसानों को कर ना देने के लिए कहा गया। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who was the president of Indian National Congress at the time of partition of India? आपसे पूछा गया है कि भारत के विभाजन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? आपके ऑप्शन हैं जे बी कृपलानी, जवाहरलाल नेहरू, मौलाना अबुल कलाम आजाद, सी राजगोपालाचारी। उपर्युक्त में से कोई नहीं है, इनमें से एक से अधिक। और आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option A, J B Kripalani. स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष आचार्य जे बी कृपलानी थे। नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस में इन्होंने अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया और इसके बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अध्यक्ष बने थे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who led the 1857 revolt in Bihar? आपसे पूछा गया है कि अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था उसमें बिहार से नेतृत्व किसने प्रदान किया था? आपके ऑप्शन हैं बाबू अमर सिंह, हरे कृष्ण सिंह, कुंवर सिंह, राजा शहजादा सिंह। उपर्युक्त में से कोई नहीं है, इनमें से एक से अधिक। और आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी, बाबू कुंवर सिंह। इसके अलावा दिल्ली से बात करें तो दिल्ली से बहादुर शाह जफर ने नेतृत्व प्रदान किया था। कानपुर से नाना साहब और तात्या टोपे, लखनऊ से बेगम हजरत महल, झांसी से रानी लक्ष्मीबाई, इलाहाबाद से लियाकत अली, जगदीशपुर से कुंवर सिंह, बरेली से खान बहादुर खान, फैजाबाद से मौलवी अहमदुल्ला और फतेहपुर से अजीमुल्ला ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को अपना नेतृत्व प्रदान किया था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who led the cultivators in Bihar during the non-cooperation movement? आपसे पूछा गया है असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में कृषकों का नेतृत्व किसने प्रदान किया था? आपके ऑप्शंस हैं स्वामी विद्यानंद, राजकुमार शुक्ल, श्री कृष्ण सिंह, जे बी सेन। उपर्युक्त में से कोई नहीं या इनमें से एक से अधिक। और आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए, स्वामी विद्यानंद। अपना नेतृत्व प्रदान किया था स्वामी विद्यानंद ने। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।